ऊर्जा के विभिन्न रूपों से हम परिचित हैं और हम यह भी जानते हैं कि ऊर्जा रूप बदल सकती है। वह उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, उस उपकरण को विद्युत संयंत्र या चलित्र कहते हैं। पिछले वीडियो में हमने देखा कि जब विद्युत सुचालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, उसमें बल निर्माण हो जाता है। विद्युत संयंत्र या चलित्र भी इसी आसान से सिद्धांत पर कार्य करता है। अधिकांश संयंत्र या चलित्र इसी प्रकार से कार्य करते हैं। इस कार्य में चलित्र द्वारा निर्मित चुंबकीय क्षेत्र और वक्र विद्युत प्रवाह में पारस्परिक क्रिया घटित होती है, जिसके फलस्वरूप नियमित आवर्तन के रूप में बल का निर्माण होता है। विद्युत संयंत्र को ऊर्जा पूर्व निर्धारित विद्युत धारा अर्थात दिष्ट धारा से, जैसे बैटरी इत्यादि से, अथवा वारंवारता विद्युत धारा अर्थात प्रत्यावर्ती धारा, पावर ग्रिड, इन्वर्टर या विद्युत जनित्र से प्राप्त होती है। इस एनिमेशन द्वारा हम जान पाएँगे कि वास्तव में संयंत्र किस प्रकार काम करते हैं। डीसी संयंत्र या चलित्र में तार की कुंडली है जो चुंबकीय क्षेत्र में घूमती है। दो ब्रशों की सहायता से विद्युत प्रवाह की आपूर्ति की जाती है। इस विद्युत प्रवाह के कारण तार की कुंडली विभक्त वलय के साथ संपर्क स्थापित करती है, जो स्थिर चुंबकीय क्षेत्र में स्थित है। विद्युत प्रवाह धारण करने वाली तारों पर जो बल निर्माण होता है, उसके फलस्वरूप तार की कुंडली में चक्राकार गति निर्माण होती जाती है, अर्थात वह गोल घूमने लगती है। चलिए अब हम एक आसान से संयंत्र की निर्मित करते हैं जो इस सिद्धांत पर काम करता है। विद्युत अवरोधक से युक्त तांबे की तार का उपयोग कर हम आयताकार कुंडल बनाएँगे। इस प्रयोग के दौरान हम बाएँ हाथ के नियम की सत्यता भी देख पाएँगे और घूर्णन की दिशा भी बता पाएँगे। बोतल का ढक्कन और आरक्षित तांबे की तार की मदद से हम बिजली की धारा का क्रम बदलने वाला यंत्र अर्थात कम्यूटेटर का निर्माण करेंगे। इस प्रयोग में सुई कुंडल को स्थानबद्ध रखेगी और एक धुरा का काम करेगी। चार दोहरी ए बैटरियों का उपयोग हम ऊर्जा के स्रोत के रूप में करेंगे, जिनकी क्षमता 6 वोल्टेज होगी। ध्रुवाभिसारिता अर्थात विरुद्ध ध्रुवों में परिवर्तन के कारण घूर्णन की दिशा में भी परिवर्तन होता है।
इस गतिविधि द्वारा हमने जाना कि दिष्ट धारा संयंत्र अर्थात पूर्व निर्धारित विद्युत धारा संयंत्र किस प्रकार कार्य करता है। इसी के साथ हमने फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम की सत्यता को भी परखा और घूर्णन की दिशा के बदलाव को भी देखा।